अलो दोस्तों प्रतिमा जीयस एकडिम पे आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज का प्रस्ण है गुजराल सिध्धान्त पर प्रकाश डालिए आप لाइक करें, सेेर करें और जिन दोस्तोंने अभी तख हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें दोस्तों गुजराल सिध्धान्त भारत के तदकालन विदेश मंतरी थे उन्होंने एक सिध्धान्त दिया था बिदेश नीती को ले करके जिसे बरतमान में मील का पत्थर के रूप में जाना जाता है इनका प्रतिपादन देव गौड़ा सरकार में किया गया था 1996 में इंद्र कुमार गुजराल जो देव गौड़ा सरकार में बिदेश मंत्री थे इन्होंने बिदेश नीती के अधर पर ये बताया कि यदि हम समकालीन या बैदेशिक नीतियों में एक तरफा भाव रखेंगे अपने पडोशी से बहतर सम्मद रखेंगे तो हम कई जाता ब्यापार से कहीं जो सैनिक सक्तियों में हम निवेश करते हैं उसमें हमें ज़्यादा इजाफा होगा इस डाक्ट्रिन यानि इस सिध्धान्द के मुख बिंदु इस प्रकार थे इनका मूल मंत्र था कि भारत अपने पडोशी देशों जैसे मालदिव, स्री लंका, बांगला देश, नेपाल, भुटान, आदि के साथ बिस्वसनिय सम्मद बनाएगा मतलब कि अगर हम अपने पडोशी देशों के साथ सम्मद अच्छे बना लेते हैं, तो हमें बैस्विक मंच पर तो लाब होगा ही होगा, साथ ही हम आंतरिक रूप से भी सांती रूप में रह पाएंगे उनके साथ बिवादों को बाची से सुलजाया जाएगा, तथा मदद के बदले तुरंत कुछ हांसिल करने के अपेच्छा नहीं की जाएगी गुजराल साब कहा करते थे कि हम अगर मदद करते हैं और ततकाल सोचे कि वो भी हमारी मदद करें तो यह संभो नहीं हो पायागा, वो छोटे देश हैं और उनकी इतनी बड़ी एकोनॉमी नहीं होगी या इतने ससक्त रूप में वो सच्छम नहीं होंगे कि वो भी परति उत्तर में हमें ततकाल मदद दे पाएं तो हमें ऐसी उमीद नहीं करनी चाहिए, हमें उनका मदद करना चाहिए और बादचीत के माध्यम से हमें किसी भी प्रकार के समस्याओं को या विवादों को समाधान करने की बात करनी चाहिए इसी डाक्टरिन का अनुसरान करते हुए भारत ने कुछ समय पहले नेपाल में आये भूकम के दोरान बढ़ चड़ करके सहायता की थी कोई भी देश दूसरे देश के आंतरिक मामलों में दखल नहीं देगा यानि कि संप्रभुता जो है देश के बनाय रखी जाएगी एक दूसरे के आंतरिक मामलों में दखल नहीं दिया जाएगा दच्छडे एसिया का कोई भी देश अपनी जमीन से किसी दूसरे देश से खिलाब देश बिरूधी गद्विधिया नहीं चलाएगा अक्सर पाकिस्तान में देखा जाता है कि वो भारत के खिलाब अगर कोई भी मौका पाता है कुछ सडिया तर रचने का तो नहीं चुकता है तो यहाँ भी गुज्राल साहर नहीं का है कि दच्छडे एसिया का कोई भी देश अपनी जमीन से किसी दूसरे देश के खिलाब देश बिरूधी गद्विधिया नहीं चलाएगा सभी दच्छडे एसिया देश छेत्रे विवादों को सांती पूर तरीके से निप्टाएंगे इस छेत्र के देश एक दूसरे के संप्रभुता और अखंडता का सम्मान करेंगे और किसी संकट से किसी संकट में निपटने में आर्थिक और मानिविय मदद करेंगे अब गुजराल साहब का जो उस समय का ये सिध्धान थाज आज भी प्रासंगिक होता है यदि हम एक दूसरे का संप्रभुता को बनाये रखें तो एक दूसरे प्रोशी के साथ कभी कोई समस्याना पैदा हो लेकिन ये बात चाइना और पाकिस्तान को समझ में कहा आती है वो तो समझता नहीं है इस प्रकार गुजराल सिध्धान गैर पारंपरिक या पारसपरिक्ता के आधार पर अपने पडोशियों के प्रत बड़े यों जिम्मेदार भाई की तरह नम्र दिश्कोर रखने और हर संभो तरीके से सवहार्द पूर संबंधों को इस्थापित करने पर जोड़ देता है बाद में ये प्रधान मंत्री भी बने थे लेकिन जैस समय उन्होंने इस धान्त दिया था उस समय ये विदेश मंत्री थे दियो गोड़ा के सरकार में धन्यवाद जैहिन जैवारत